हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में हम Class 10th स्टूडेंट्स के लिए मैथमेटिक्स के syllabus को देखेंगे 2023 में होने वाले Cbse बोर्ड एग्जामिनेशंस के लिए। Cbse ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट में Class 10th और ट्वेल्थ दोनों ही क्लासेस के सभी सब्जेक्ट के syllabus को अपलोड कर दिया है। तो यहाँ पे अभी मैं आपको जो भी syllabus बताऊँगा वो बिल्कुल ऑफिशियल syllabus होगा जो कि Cbse ने दिया है। तो चलिए यहाँ पे हम मैथमेटिक्स के syllabus को देखते हैं। Science का ऑलरेडी मैंने syllabus का वीडियो अपलोड कर दिया है। वैसे स्टूडेंट्स जिन्होंने अभी तक Science का syllabus का वीडियो नहीं देखा हुआ या फिर Science के syllabus के बारे में पता नहीं होगा तो डिस्क्रिप्शन पे मैं लिंक दे दे रहा हूँ, आप Science के भी syllabus को जाके देख सकते हो, समझ सकते हो। पहले साल के मुकाबले इस साल का जो syllabus है वो बहुत ज़्यादा डिफरेंट है। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कि 2022 में यानी प्रीवियस ईयर्स में पढ़नी थी, बट 2023 में अगले साल के लिए नहीं पढ़ना है। तो आपको देखना ज़रूरी है क्या हमें पढ़ना है, क्या हमें नहीं पढ़ना है, क्या हमारे syllabus में है। ठीक है, तो एक बार आप जाके ज़रूर देखिए जिन्हें पता नहीं होगा। और बहुत सारे शॉकिंग चेंजेस किए गए हैं Science में भी और मैथमेटिक्स में भी, क्या क्या, तो चलिए देखते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहला जो हम लोग का चैप्टर आता है नंबर सिस्टम यूनिट से, वो है रियल नंबर। अगर हम यहाँ पे पहले देख ले यूनिट वाइज डिवीजन के कितने कितने मार्क्स से कौन से चैप्टर से क्वेश्चन आएगा, तो दिया गया है नंबर सिस्टम से छः मार्क्स का क्वेश्चन आएगा, ये आपका ब्लू प्रिंट भी है। एल्जेब्रा से ट्वेंटी मार्क्स का क्वेश्चन आएगा, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री से छः मार्क्स का क्वेश्चन आएगा, ज्योमेट्री से फिफ्टीन मार्क्स का आएगा, ट्रिग्नोमेट्री से ट्वेल्व मार्क्स का, मेंसुरेशन से टेन मार्क्स का और स्टैटिस्टिक्स एंड प्रोबेबिलिटी में इलेवन मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जाएगा। ठीक है, तो ये आपका ब्लू प्रिंट हो गया कि कौन से यूनिट से कितने मार्क्स से क्वेश्चंस आएंगे। सबसे ज़्यादा हमारा एल्जेब्रा से क्वेश्चन पूछा जा रहा है, तो एल्जेब्रा पे आपको ज़्यादा ध्यान देना है, जिसमें आपका linear equation, two variables, polynomials, arithmetic progressions, quadratic equations, ये सारे चैप्टर्स आएंगे। ठीक है, अब चलिए यहाँ पे देखते हैं रियल नंबर में। तो देखो रियल नंबर में हम लोग का जो syllabus है उसका स्टार्टिंग दिया गया है फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अर्थमेटिक्स से। तो यहाँ पे दो चीज़ें रिड्यूस की गई है जो कि दी नहीं गई है। एक है Euclid division lemma, Euclid division algorithm, तो ये दोनों ही चीज़ें नहीं दी गई है। और साथ में यहाँ पे एक चीज़ और नहीं दिया गया है, terminating and non terminating decimal expansion, जो कि पिछले साल पढ़ना था ये, और पिछले साल यूक्लिड्स डिवीज़न लेमा को हटाया गया था, एल्गोरिदम था, तो इसमें जो है इस साल दोनों ही चीज़ें हटा दी गई। इसमें पढ़ना आप लोग का है ये प्रूफ करके दिखाना है कि रूट टू, रूट थ्री या फिर रूट फाइव एक इरेशनल नंबर है, एक ये वाला आपको करना है प्रूफ। और साथ ही फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अर्थमेटिक पढ़ना है, जिसमें हमें पढ़ना पड़ेगा कि टू मल्टीप्लाई थ्री मल्टीप्लाई फाइव ऐसे करके एक कंपोजिट नंबर है, उस टाइप वाला एक क्वेश्चन होगा। ठीक है, तो इसमें देखा जाए एक बहुत बड़ा इसमें देखा जाए तो चेंजिंग किया गया है रियल नंबर में भी, कि अब हमें डेसिमल एक्सपेंशन जो कि एक इजी टॉपिक था, स्टूडेंट्स को वो काफ़ी आसान लगता था, तो उसको हटाया गया है। साथ ही यूक्लिड डिवीजन लेमा एल्गोरिथम जिसमें हमें एचसीएफ निकालने पड़ते थे, एलसीएम निकालने पड़ते थे, वो भी ईजी था स्टूडेंट्स के लिए, तो वो हटाया गया है। ठीक है, तो ये हो गया रियल नंबर चैप्टर से।
आगे आते हैं पॉलिनोमियल चैप्टर में। लेकिन मैं इसमें एक चीज़ और बात करना कहना चाहूँगा आपको कि रियल नंबर चैप्टर आप लोग पूरा पढ़ ले, ज़्यादा अच्छा है आप लोग के लिए, ठीक है, इन फ्यूचर आपका काम आ सकता है। पॉलिनोमियल में पढ़ना है हमें जीरोज़ ऑफ ए पॉलिनोमियल और relationship between zeros and coefficient of quadratic polynomial. तो ये पिछले साल का ही syllabus है जिसमें क्यूबिक पॉलिनोमियल को हटाया गया था, ठीक है। इसमें सिर्फ क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल तक ही पढ़ने के लिए बोला गया है, लेकिन फिर भी मैं इसमें आपको सजेस्ट करूँगा कि आप क्यूबिक पॉलिनोमियल भी ज़रूर पढ़ लें, ठीक है, क्योंकि वो भी आपके आगे चल के बहुत काम आने वाला है। तो पॉलिनोमियल चैप्टर को आप पूरा पढ़ लें, but examination point of view से अगर हम देखें तो डिवीजन वाला जो एल्गोरिथम ऑफ पॉलिनोमियल है वो वाला आपका टॉपिक इसमें नहीं दिया गया है, तो आप उसको स्किप कर सकते हो, एग्जाम में नहीं आएगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं linear equation in two variables में। तो ये सेम पिछले साल वाला ही syllabus दिया गया है, जिसमें हमें सारी चीज़ें तो पढ़नी ही है, साथ में सब्सटीट्यूशन मेथड और सिर्फ एलिमिनेशन मेथड पढ़ना है। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड को हटाया गया है, वो आपको नहीं पढ़ना है, ठीक है। बाकी ग्राफिकल मेथड तो आपको पढ़ना ही है, कंसिस्टेंसी या फिर इनकंसिस्टेंसी ये सब तो पढ़ना ही है, ओके। क्वाड्रेटिक इक्वेशन का अगर हम बात करें तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन से इस बार कुछ भी हटाया नहीं गया है, आप पूरा पढ़ें। पिछले साल तो प्रॉब्लम बेस्ड जो क्वेश्चन था तो वैसा क्वेश्चन नहीं आ रहा था, वो उसके लिए ऑप्शनल हमें मिल जा रहा था, लेकिन इस बार आपको पूरा पढ़ना पड़ेगा। तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन जो चैप्टर हो आप पूरा पढ़ ले। अगर हम अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में देखें तो दिया गया है motivation of studying arithmetic progression, derivation of nth term and sum of the first n terms of an AP, यानी आपको इसमें भी सारे क्वेश्चन करने हैं, ठीक है, यानी पूरा चैप्टर आपको अर्थमेटिक प्रोग्रेशन का पढ़ना है, कुछ भी घटाया नहीं गया है। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का बात करें तो इसमें आपको कॉन्सेप्ट पढ़ना है कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का, साथ में graphs of linear equation, distance formula आपको पढ़ना है, सेक्शन फार्मूला पढ़ना है। आपको इसमें एक चीज़ नहीं पढ़ना होगा, एक एरिया ऑफ जो ऑफ ट्रायंगल वाला जो एक पोर्शन था, एक टॉपिक था, तो वो हटाया गया है। पिछले साल भी रिड्यूस हुआ था, इस साल भी रिड्यूस है, ठीक है। तो कुछ चीज़ें हटाई गई हैं जो पिछले साल रिड्यूस थी, जो इस साल भी है। अब आगे हम ट्रायंगल में देखें तो ट्रायंगल में जो भी हमारे थ्योरम थे वो सारे थ्योरम आपको पढ़ने हैं। पिछले साल हाइपोटेनियस थ्योरम को हटाया गया था, पाइथागोरस थ्योरम को हटाया गया था, ठीक है। तो पाइथागोरस थ्योरम फ़िलहाल अभी हमें यहाँ पर भी देखने को नहीं मिल रहा है, ठीक है। तो मैं मुझे लग रहा है कि शायद पाइथागोरस थ्योरम भी हटाया गया इस साल भी, तो पाइथागोरस थ्योरम इस साल भी आपको नहीं पढ़ना था, पिछले साल भी नहीं पढ़ना था, इस साल भी नहीं पढ़ना है, ठीक है। पाइथागोरस थ्योरम इस साल भी हटाया गया है। तो ये हो गया ट्रायंगल चैप्टर से, बाकी आपको पूरा ही पढ़ना है। पिछले साल का ही लगभग syllabus जो है इस बार भी डाला गया है, कुछ कुछ चीज़ें ही जो है डिफरेंट है मैथ में, साइंस में तो कम्प्लीटली बहुत ज़्यादा डिफरेंट है।
चलिए आगे देखते हैं सर्किल चैप्टर से। तो सर्किल चैप्टर से आपको पूरा चैप्टर पढ़ना होगा, दोनों ही थ्योरम पढ़ने हैं, ठीक है। सर्किल चैप्टर से जो भी थ्योरम होगा या फिर जो भी क्वेश्चन होगा वो आप पूरा कर लें। इंट्रो इंट्रोडक्शन टू ट्रिग्नोमेट्री और ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज़ ये आपको पूरा पढ़ना है, यानी कि आपको पूरा ट्रिग्नोमेट्री का जो पोर्शन है वो कंप्लीट करना है, इसमें आप कुछ भी नहीं छोड़ें, ठीक है। ये आपका सारा क्वेश्चन इसमें आपका पोर्शन इंक्लूड है, तो आपको ट्रिग्नोमेट्री पूरा पढ़ना है, चाहे वो हाइट एंड डिस्टेंस हो, ये भी आपको पूरा ही पढ़ना है, इसमें भी कुछ भी रिड्यूस नहीं है। एरियाज रिलेटेड टू सर्किल का अगर हम बात करें तो इसमें भी आपको कुछ भी हटाया नहीं गया है, आपको इसमें पूरा का पूरा पढ़ना है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं इसमें सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम से, तो इसमें पिछले साल वॉल्यूम ऑफ फ्रस्ट्रम वाला जो टॉपिक था वो हटाया गया था, जो कि इस साल भी हटाया गया है। फ्रस्ट्रम वाला टॉपिक आपको इसमें फिर से नहीं पढ़ना है, ठीक है। चलिए आगे आते हैं स्टैटिस्टिक्स एंड प्रोबेबिलिटी में। तो मीन मोड मीडियन आपको निकालने के लिए तो देना ही है, पढ़ना ही है, ये आपको निकालना है। लेकिन अब देखो पिछले साल क्या गया था कि स्टेप डेविएशन मेथड को हटाया गया था, लेकिन इस बार ऐसा कुछ भी नहीं है कि स्टेप डेविएशन मेथड को हटाया गया हो। इसमें बस ये लिखा गया है कि बायमोडल सिचुएशन को आपको हटाना है, ठीक है, तो ये आपको नहीं करना है। बाकी जो तीन मेथड हमने मीन निकालने के लिए हम सीखेंगे, ठीक है, direct method, assumed mean method और स्टेप डेविएशन मेथड, तो तीनों ही इस बार पढ़ लें। पिछले साल स्टेप डेविएशन हटाया था, ठीक है, और प्रोबेबिलिटी आपको पूरा पढ़ना है, इसमें कुछ भी रिड्यूस नहीं हुआ है। तो ये आपका कंप्लीट syllabus था मैथमेटिक्स का। यहाँ पे वेटेज भी दिया गया है कि कैसा कैसा आपका क्वेश्चन का टाइपोलॉजी होगा, किस तरह के क्वेश्चन आएंगे। जैसे रिमेम्बरिंग और अंडरस्टैंडिंग से आपका 43 मार्क्स का रहेगा, अप्लाइंग से 90 मार्क्स के क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है। तो ये आपका यहाँ पे दे दिया गया है कि आ, कैसा आपका क्वेश्चन का टाइपोलॉजी रहे, कैसा टाइप रहेगा, और पूरा क्वेश्चन का जो पैटर्न है वो भी Cbse आपको बहुत जल्द देगी, कैसा क्वेश्चन का पैटर्न होगा आपका, मल्टीपल चॉइस में कितने क्वेश्चंस रहेंगे या फिर थ्योरेटिकल रहेंगे, सब्जेक्टिव होंगे, किस टाइप का क्वेश्चन, क्वेश्चन का क्या पैटर्न होगा, वो भी Cbse आपको जल्द ही बता देगी। तो आप चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करके रखें ताकि जो भी Cbse की तरफ से लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आती है, जो भी चीज़ें बताई जाएंगी तो मैं आपको देता रहूँगा। Thank you.